इस राजा की थी 365 रानिया उनके खास महल में केवल निर्वस्त रहीं कर सकते थे एंट्री भारत के एक महराजा अपनी रंगीन मिजजाजी के लिए काफी मशूर रहे इस रंगीन मिजजाजी के सच्चे किस्से आपको चौका देंगे हम बात कर रहे हैं पटियाला रियासत के महराजा और पंजाब के मुखे मंत्री कैप्टन अमरिंदर के दादा महराजा भुपेंदर सिंग की पटियाला के इन महराजा की गतिविधियों का जिक्र महराजा भुपेंदर सिंग के दीवान जर्मनी दास ने अपनी किताब महराजा में किया है महराजा भुपेंदर सिंग ने पटियाला में लीला भवन या रंगरलियों का महल बनवाया था जहां केवल नेर्वस्त्र लोगों को इंट्री मिलती थी यह महल पटियाला शहर में भुपेंदर नगर जाने वाली सडक पर बाहर अधरी बाग के करीब बनावा है इस महल का जिक्र उनके दीवान ने महराजा में किया है इतिहासकारों के मताबिक महराजा की दस अधिकरित रानियों के समेत कुल 365 रानिया थी इन रानियों की सुक सुवधा का महराज पूरा ख्याल रखते थे महराजा की रानियों के किस्से तो इतिहास में दफ़न हो चुके हैं जबकि उनके लिए बनाए गए माहल अब इतिहासिक धरोहर बन चुके हैं 365 रानियों के लिए पटियाला में भव्ये माहल बनाए गए थे रानियों के स्वास्ते की जाच के लिए चिकित्सा विशेशग्यों की टीम भी इन महलों में ही रहती थी उनकी इच्छा के मताबिक उनहीं हर चीज मुहयय करवाई जाती थी दीवान जर्मनी दास के मताबिक महाराजा भुपिंदर सिन्गी दस पत्मियों से 83 बच्चे हुए थे जिन में तिरपन ही जी पाए थे महाराजा कैसे अपनी 365 रानियों को संतुष्ट रखते थे इसे लेकर इतिहास में एक किसा बहुत मशूर है कहते हैं कि महाराजा पत्याला के महल में रो जाना 365 लाल टेने जलाई जाती थी जिस पर उनकी 365 रानियों में से हर रानी का हर लाल टेन पर नाम लिखा होता था जो लाल्टेन सुबह पहले बुझती थी महाराजा उस लाल्टेन पर लिखे रानी के नाम को पढ़ते थे और फिर उसी के साथ रात गुजारते थे महाराजा भुपिंदर सिंग का किला पटियाला शेहर के बीच चोबीच दस एकर क्षित्र में फैला हुआ है मुखे महल गेस्ट हाउज और दर्बार हॉल इस किले के परिसर के प्रमुख भाग है इस परिसर के बाहर दर्शनी गेट शेव मंदिर और दुकाने हैं इन दोनों महलों को बड़ी संख्या में भीती चित्रों से सजाया गया है जिने महाराजा नरेंदर सिंग की देख रेख में बनवाया गया था किला मुबारक के अंदर बने इन महलों में सोलह रंगे हुए और कांच से सजाये गए चेंबर है महराजा ने महल के बाहर एक स्विमिंग पूल बनवाया पूल इतना बड़ा कि 150 मर्द और ते एक साथ नहा सकें यहां बड़ी शांदार पार्टियां होती थी पार्टियों में खुले आम रंग रलियां चलती थी उन पार्टियों में शरिखाने के लिए महराजा अपनी प्रेमिकाओं को बुलाते थे वे सब महराजा और उनके दो चार खास मेहमानों के साथ तालाब में नहाती और तेरती थी पटियाला पैग भी दुनिया को महराजा भुपिंदर सिंग की ही देन है महराजा भुपिंदर सिंग के पास दो 930 हीरो वाला नेकलेस था जिसमें दुनिया का साथवा सबसे बड़ा हीरा जड़ा था इस नेकलेस का वजन लगभग 1000 केरेट था इस नेकलेस की कुल कीमत 166 करोड थी फिलहाल इस नेकलेस को बनाने वाली कमपनी कार्टियर का इस पर मलिकाना हग है